दोस्तों जब भी हम कोई कारिय करते हैं तो उसके लिए हम सबसे पहले एक प्लान तेयार करते हैं ताकि हमाज जो कारिय करने जा रहे हैं वो अच्छी तरीके से सक्सेस्पुल हो उसके लिए जैसे कि engineering का कारिय हो जैसे कोई building बनाना हो या building का electrical fitting करना हो या उसका interior design करना हो या फिर कोई electronics का equipment design करना हो या कोई machine design करना हो या फिर कोई भी tool design करना हो तो उसको successful बनाने के लिए उसका एक planning करना पड़ता है ताकि वो planning अगर successful है तो हमारा टूल जो final product बनेगा वो भी success होगा इसके लिए हमको क्या करना पड़ता है उसका एक drawing design करना पड़ता है एक drawing बनाना पड़ता है तो वो drawing कैसा दिखेगा, side से कैसा दिखेगा top view कैसा रहेगा, bottom view कैसा रहेगा और उसका side view कैसा रहेगा और front view कैसा रहेगा इसके लिए उसको पहले से prepare करना पड़ता है कि यह कैसा दिखेगा जानि कि कोई भी building बनाते हैं तो उसका इलिए पहले से एक drawing design करते हैं जाकि यह future में हम जो material लगा के इतना cost लगा के या फिर main power लगा के जो भी चीज बनाने जा रहे हैं वो बनी हुई चीज हमको कैसी दिखेगी या हमारे काम की होगी या नहीं होगी इसका पूरा trial ले लिया जाता है और उसी trial लेने की system को हम बोलते हैं drawing बनाना ठीक है तो drawing जो होती है वो अलग-अलग engineering के field के इसाब से अलग-अलग engineers अपने फिल्ड के साब से drawing design करते हैं जैसे कि इसके लिए में only कई fields है जैसे की mechanical engineering drawing होता है electrical engineering drawing होता है electronics engineering drawing होता है और civil आज वह civil का drawing बना के देता है इसके अलावर भी जैसे interior का अलग-ड्रोइंग होता है या फिर ऱमारा gardening, अलग-ड्रोइंग होता तो इस तरीके से जो जो कारिय जो व्यक्ति करता है वो अपने फिल्ड का एक ड्रोइंग आम को बनाके देता है तो हम जो ड्रोइंग बनाते हैं जो भी फिल्ड का इंजिनियर ड्रोइंग बनाएगा जैसे मेकनिकल इंजिनियरिंग का आदमी है वो मेकनिकल का ड्रोइंग बन के देगा तो इस तरीके से जो भी ड्रोइंग बनाएगा उसको कुछ टूल लगेंगे ड्रोइंग बनाने के लिए कुछ टूल्स का वो उप्योग करेगा तो कौन-कौन से टूल्स हैं जो पॉमनली सभी इंजिनियर्स जो है वो यूज करते हैं उनी टूल्स के बारे में हम आज जानेंगे ठीक है तो इंजिनिरिंग बनाने के लिए जो आवशक टूल्स हैं उनके बारे में इस वीडियो के अंदर बात करेंगे नमस्कार मेरा नाम महेंदर कुमार सेनी और आप अवाने के लिए और कंको टूल्स की ज़रूत पड़ती है तो वह टूल्स से जैसे स्कुdoor है प्रॉट्यक्टटर है युज क्रेंट्र कर वहें स्केल है ड्राफ्टिंग टेम्पलेट है और मीनी ड्राप्टर है और आल अं différents में बाद में इंस्टुमेंट्स बॉक्स होते हैं इनका हमको उप्योग करना पड़ता है ड्रोइंग बनाने के लिए इनके बीना ड्रोइंग बनाना संभव नहीं है ठीक है तो इनके बारे में हम जानेंगे तो जैसे ड्रोइंग बोड्स होता है वो इस तरीके का दिखता है यान इनको D0, D1, D2, D3 के नाम से जाना जाता है और जैसे जैसे D के साथ जो नंबर है वो बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ड्रोइंग बोर्ड का जो साइज होता है वो छोटा होता जाता है ठीक है तो ये चार परकार के आते हैं उसके बाद मैं देखो T2 होता है ये जो पार्ट होता है इसको ब्लेड बोलते हैं और ये जो पार्ट होता है इसको स्टॉक बोलते हैं ठीक है उसके बाद मैं देखो Set Square होते है Set Square भी दो टाइप के आते हैं Set Square दो टाइप के आते हैं जिसमें एक टाइप होता है जिसके अंदर एक 45 degree एक 30 ये 60 degree ये 30 दिगरी और ये 90 डिगरी का एंगल होता है ठीक है और एक दूसरा टाइप होता है जिसके अंदर इ beet 90 डिगरी एंगल होता है और 2 जो कौन होते हैं वो 45 डिगरी 45 डिगरी के होते हैं ठीक है इस तरीके के 2 set square बजार फिर में मिलते हैं इनकी साहिता से हम जो ड्रॉइंग टूल के अंदर लाइंज खेंचने के लिए यह फिर यूज किया जाता है ठीक हो उसके बाद में और प्रोटेक्टर होता है हैं कुछ special shapes होते हैं, यह नोर्मल tools के दुवारा बनाया नहीं जा सकता, उन्स tools को बनाने के लिए French कर्व का उप्योग किया जाता है, जिने में कर्वज बनाने के लिए इस tool का उप्योग किया जाता है, इसके बाद में scale होता है, scale सब भी जानते हैं, ये दो type के आते हैं, एक steel का scale आता है, और एक plastic का PVC का scale आता है size इसकी 1-6 inch का आता है, और 1-12 inch का आता है ठीक है, इधर इसमें 1 side में inch में दिखाता है, और 1 side में centimeter में दिखाता है ठीक है, ये side centimeter का है तो जो 6 inch का scale होता है, वो templates जैसे की circles, squares, या फिर hexagonals, triangle, या फिर इस तरीके के undergarakarty के जो circle है वो पहले से ही बने हुए आते हैं, इसकी का उप्योग करके हम drawing को अंदर easily इनका उप्योग करके drawing बना सकते हैं, जल्दी बना सकते हैं, इसके drawing template का उप्योग किया जाता है उसके बाद मैं देखो, मीनी ड्राफ्टर होता है, मीनी ड्राफ्टर को हम जो है किस तरीके से उप्योग करेंगे, ये आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं, ओके, ये हमारे पास ड्राफ्टर, आप ड्राफ्टर की वाले अगर आप ड्राफ्टर पर धियान से देखें, तो यहाँ पर एक line है, इस line को ये जो angles लिखें हैं, इसमें 0 के सामने हमें लेकर आना है, ये है 0 बिटा, और ये रही वो line, इस line को हम 0 के सामने लेकर आते हैं, और अपने ड्राफ्टर को, जब हमने इस line को 0 के सामने ले आए, तो अब हम इस nut को यहाँ पर tight कर देंगे, इसको ध्यान रखें को बहुत ज्यादा tight ना करें, क्योंकि हमें ड्राफ्टर को कभी lose करना है, कभी tight करना है, now tight करने के बाद, अब drawing sheet along the scales of drafter, that means drawing sheet को along the scales of drafter लगाना है, तो हम drawing sheet उठाते हैं, drafter को नीचे लेकर आते हैं, और नीचे लाने के बार drafter को नीचे लेकर आए, और अब इस drawing sheet को, इस along the scales of drafter लगाया जाएगा, तो देखें ध्यान से, जी, अगर आप ध्यान से देखें, तो scale के along मैंने अपनी drawing sheet को लगा दिया, अब एक हाग कसके यूँ रखें, drafter को side में करें, drawing sheet ना हिलाए, और clips उठाएं, और clipping कर दें, एक clip मैं यहाँ पर इस side लगा देता हूँ, clips according to the need लगाई जाती हैं, जैसी आपकी जरूवत, जैसी आपकी आवश्यक्ता, दूसरी clip मैं यहाँ पर इस side लगा देता हूँ, धियान रहे, drawing sheet ना हिले, और मैंने दूसरी clip यहाँ लगा दी, आप चाहें तो एक clip इधर भी लगा सकते हैं, अब अगर आप धियान से देखें, तो आपका drafter along the sheet, आपकी sheet along the scales of drafter लग चुका है, आप चाहें तो इसको check भी कर सकते हैं, आगे जाकर यहाँ देख सकते हैं, तो friends, हमने अभी अभी सीखा, कि drawing sheet along the scales of drafter कैसे लगाई जाएगी, जब भी आप drawing बनाए, इसी तरीके को इस्तेमाग देखा, इस वीडियो के अंदर आपने देखा, कि किस तरीके से drafting tool को उपयोग किया जाता है, और किस तरीके से इसको drawing board के ओपर कसा जाता है, ठीक है, उसके बाद में देखो, drafting machine होती है, drafting machine का उपयोग जो है, वो पहले से ही एक, इस तरीके का machine है, जैसे कि हमारा CNC machine होता है, उस तरीके का, यह machine है जिसके ओपर board के ओपर drafter जो है पहले से fit रहता है और उसके उप्योग करके हम जो है horizontal, vertical या किसी भी angle के ओपर drawing बना सकते हैं उसके बाद में drawing instrument जो box होता है drawing instrument box होता है उसके अंदर बहुत सारे tools आते हैं जैसे कि compass है, lightning bar है, divider है, हमारा इंकिंग pen है या फिर bow instrument है या drop spring pencil या पैन है तो यह tools आते हैं हमारे drawing instrument box के अंदर ठीक है तो देखो compass जो होते हैं वो दो type के होते हैं, एक large compass होता है, एक small compass होता है, compass का उप्योग जो है हम circle मनाने के लिए या फिर divider के तोर पर उप्योग में लेते हैं या फिर चाप काटने के लिए इसका उप्योग किया जाता है, ठीक है lengthening बार होता है, lengthening करने के लिए यूज किया जाता है, divider होता है जैसे कि के अंदर आपको दिखाया गया है कि एक line को divide करने के लिए जो है divider का उप्योग किया जाता है जिसे किसी line को 2 भाग में divide करना है, 3 भाग में divide करना या 5 भाग में divide करना तो इस तरीके से हम divider का उपयोग करके उसका divide कर सकते हैं ठीक है बाद में इंकिंग पेन होता है इंकिंग पेन एसा ही पेन है जिसके अंदर इंक जो है लिक्विड में डलता है और उसके बाद में हम इसका उप्योग जो है ड्रोइंग बनाने के लिए उप्योग करते हैं वह इंस्टुमेंट होते हैं वह इंस्टुमेंट का उप्यो सबस्क्तara कर हैं तो देखा है कि आपने कौन कौन से टूल जो हैं इंजिनिरेंग बनाने के लिए उजिनियोंग करते हैं वह मैनेटली NZD ंबनाई जाती है हाथ से जो ड्रैक बनाघ जाती है और एक प्लान तयार करता है जिससे कि जो प्लान है वो successful हो सके उसका preview देख्या जा सके कि कैसा दिखेगा तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो tools हैं आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए धन्यवाद